गौर्वर्मेंट स्मार्ट मिडल स्कूल मेंदिपूर शहीर पगसिंग नगरतों हो रहे अज दिस ब्रोडकास्क विच मैं राजीव शर्मा तोड़ा साइंस टीचर तोड़ा सारे अदाव बहुत-बहुत स्वाध करता है प्यारे बिच्चियों बारा नुवंबर दोजार ए कि सनुसारे नुपता है जदर यसी बहुत मैनत कर रहे हैं क्योंकि साड़ा टीचा है कि इस डेट नू जो एक्जाम होन जा रहा है नैस नेशनल अचीवमेंट सर्वे उस विचसी नंबर वन ते ओना है ये साड़े पूरे पंजाब दा टीचा है ते इस टीचर नू कसर शड़ी जा रही है आसे अपने वोलों पूरी कोशिश कर रहे हैं कि इस टीचा ही हर हालत दे विच्च हासल करना है साड़े कोल रोज स्टड़ी मेटेरियल उपरों पे जा जाना है ते तुसी भी सारे स्टड़ी मेटेरियल नू चंगी तरीके दरा को खुदे हो ते जो ये विच असी जो 12-17 तारा नेस पेपर आयज सेगा उस विच्च जो विज्जानल संबनतर प्रशन आए सी जो लड़ी नंबर कती तो लेकि लड़ी नंबर पंताली ते सन ते उननु अनुर असी हल करना है ऊथ पैरवयक्च्चियों जो लड़ी नंबर कती ते हैं प्रशन उस हट्डे कोल पहला प्रशन है सो प्रशन एह है के एक कार दो कंटे हैं विच साथ किलोमेटर दा सफर तै कर दी है कार दी चाल की होवेगी अ कार ट्रेवल्स 60 किलोमेटर इन 2 आज वाट इस पीड अफ दा कार बैर मैं बच्यों स्पीड सामनों पता है ओं दी है डिस्टेंस ट्रेवल्ड अपॉन टाइम टेकन सो इसनों सी बंजाबीच के लिए ये जो चाल है चाल नों सी लिख सक दे हां दूरी बटा समा तक प्यार मैं बैच्चों थे सामन दूरी किन दिती होई है दूरी दिती होई है साथ किलोमेटर दी अते समा समा है साथे कोल टू आज मतलब दो कंटियां था होन असी इसनों इदे सिंपलेस्ट फॉर्म सरा रूप इच लेख दे हैं कि में कराएंगे असी इसनों दो दा पाढ़ा पाढ़ दे हैं साथे कोल उत्तर आना चाहिदा है 3 किलोमेटर प्रतिक अंटा 30 किलोमेटर पर आर आख देखते हैं कि साथे कोल आप्शन स्थे विच एघी ऑप्शन है 30 किलोमेटर पर आर किते स्थत है प्यारी बैच्यों जो असी answer find out किता है ओ है option number 2 so option number 2 that is 30 km per hour is the right answer question number 2 है चार विद्यार्थी ने समान परखनलियां विच एक को जे है मात्रा विच पाणी उबा लिया उनना ने अपडियां परखनलियां नू अगदे वकवक जोना विच रख्या जिवें की हेठा दस्या गया है किस विद्यार्थी दा पानी सबतों पहला उबलेगा so four students boiled same quantity of water in a similar test tubes they placed their test tubes in different zones of the flame as mentioned below whose water will boil first so प्यारे बच्चियों आओ अपाँ इस मौंबत्ती दी मदद दे नाल एस प्रशन नों समझ दे हां प्यारे बच्चियों अपाँ सारे ने पढ़या है कि जो लाट है लाट दा जड़ा सबतों अंद्रूनी पाग है आवला पाग ए सबतों काट गर्म वाला पाग है ते उस तों बाद जड़ा विचका अरला पाग है ए अंदर ले पाग तो थोड़ा गर्म हुनदा है ते सबतों ज़्यादा जो गर्म पाग है वह हुनदा है आउटर मॉस्ट जोन सबतों बारला पाग जड़ाओ के वाइलट के लड़ाओ उनदर जिसनों से अधिक पाग भी कहन दे हाँ तो जड़ा बारला जोन है आउटर मॉस्ट जोन इस दा होटेस्ट जोन तो इस दा मतलब है होया कि जिस टेस्ट ट्यूब नो होटेस्ट जोन मिले हुईगी वो जल्दी teaspoon पाणी जल्दी गरम होएगा सु पेर मुच्चियों जड़ी ौटर मॉस्ट जोन है दिस दा होटेस्ट जोन दा मतलब है होया जड़ी होटेस्ट जोन है ज़े एहे test tube जशन फीच पाणी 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 थीच कर रही है ताँ ताँ सो असी लिखांगे जो स्टूदेंट ए है विद्यार्थी ए है इस दी टेस्ट विच प्या पानी सब्तों पहला उबलेगा सो ए इस दा राइट ओप्शन सो अंसर जो देता होया है ओप्शन सी दियो पर देता होया है स्टूदेंट एदा सो असी यह थे ओप्शन सी नूँ टिक करांगे ए राइट ओप्शन है प्रशन तिन है एक किसान गुलाब दी खेती करना चौनदा है उसनू हेट लिखें विच्चों केडी खेती विदी दी बरतों करनी चाहिए है अफर्मर वांट्स तो डू फार्मिंग ओफ रोजेज विच आफ ता मैथर्डस ओफ प्रोपेगेशन शुट बी फालॉड सब प्यारे बच्चेओं सानु पता है कि गुलाब दी खेती किवी किती जानदी है गुलाब हमेशा उथी कलम लगाई जानदी है ते कलम भी कितना लगाई जानदी है ओहो तकरीवन आठ तो नो इंच दी उसनों डैगनली कट्या जानदा है तिरचा कट्या जानदा है ते उस दी कलम लगाई जानदी है साथे को ओप्शन्स देखते हैं केड़ी केड़ी हैं ओप्शन्स है बिजानू बाणना जुकमक बाणना कलम लगाई ते खंडन ते इस प्रकार साड़ा उत्तर है ओप्शन नमबर सीच कलम लगाई प्रशन चार है तो हंडे स्कूल दे केंपस विच एक रुख है जो तो प पते चाड़ जान्दे हम एन पत्यां दा निप्टारा करन्दा सब्तों वदिया तरीका की है तो देर इस ट्री इन यू स्कूल केंपस दूरिंग ओटम इस लीव शेड़ वट इस बेस्ट वेस्ट वेज़ दिस लीव पत्चाड़ दे मौसम दौरान जुदों पते चाड़ सब्सक्राइब करें तो उननों संबालना वाकई एक उखा कम है पफे भी जदो असी उननों संबालने नहीं हां ता साड़े लेए बहुत अपजोगी वी है क्योंकि सानु पता है कि जो ए पते हम एनननों असी जे मिटी विच दब देए पिट खोद के ता एक कंपोस्ट दा खाद दा रूप लेलें दे हन वी बाई दें तो पात जो के असी अपने बगीचे विच लगे बूटे आनों खाद दे तोरते दे सकदे हन ते ओदे नाल बूटे दा पोशन वधिया हो जान्दा है सो साड़े कोल ऑप्शन हन पहली ऑप्शन है खाद प्राप्त करन लई पत्थे एक टोय विच पाउने दुचा है सकूल केमपस दे बाहर पत्थे नों आग लगावांगे तोजनल की होएगा पर दूशन हो जाएगा असी वातावरण दा कान कर रहे हैं, नुकसान कर रहे हैं, पत्या नू नेडले जालकार विच सोट देओ, एदेनाल भी असी परदूशन नू बदावा दे रहे हैं, एदेनाल वाटर पॉलिशन वद्दा है, ते फोर्थ ओप्शन है स्कूल दे केंपस विच पत्या खेल रन जो पहली ओप्शन है, खाद प्राप्त करन लई, पत्य एक टोई विच पॉनें, एक लाहे वन उपराला है, सो ओप्शन वण इस दा राइट ओप्शन प्रशन पंच, प्रकाश दी एक किरन दरपन दी सता ते टकरौंदी है, जिवें की हेठा दित्ती चत्तर विच दिखाया गया है, प्रावर्तित किरन केडी होवेगी, आरे ओफ लाइट स्ट्राइक्स, अ मिरोर एक शोन इन डाइग्राम वाई दा इंसिदेंट रे, दा रिफ्लेक्टेट रे वुड़ बी, तो प्यर्पच्यों जिवें की चत्तर विच दखाया होया है, जो किरन ए है ए अपाती किरन है, अरे ओफ इंसिदेंस, जो के धरपन दे ऊपर पै रही है, ति धरपन दे ऊपर पैण तो बाद ए रिफ्लेक्ट हो रही है, प्रावर्तित हो रही है, ति सानु पता है के incidence. Angle of incidence is always equal to angle of reflection. मतलब है कि आपतन कौन हमेशा प्रावर्तित कौन दे ब्राबर होएगा. इसना मतलब है कि जो अपाति किरण अभी लंब नॉर्मल दे नाल कौन आई बना रही है इसे प्रकार जो प्रावर्तित किरण होएगी आर एवी सेम मेजरमेंट दा अगल बनाएगी नॉर्मल दे नाल. अगल of incidence is always equal to angle of reflection. इस प्रकार जो प्रावर्तित किरण होएगी वो होएगी किरण बी. सो साथे को जो option है, option A is the right option. प्राशन छे है, हेठा देत्याँ दो साण्यां जानवरां दे वर्गी करननो दो श्रेणियां बिच दरसाउं दिया आन. एना जानवरा दे वर्गी करन लेई हेठा देते विकल्पां मिचों केडा विकल्प बरतिया ग्या सी. So, the two tables show the classification of animals into two categories. Which of the options given below was used to classify these animals? ते पहरे बच्चियों सार्णी एकते सार्णी दो दती होई है. सार्णी एकदे विच हीरन हाथी ते गां दखाये गए हम. सार्णी दो दे विच मगरमच, मकड़ी ते शेर दखाये गए हम. जैसी अपनी समझ अथे लगाईए, अपनी common sense यूज़ करिए. तासी देख रहे हैं कि हीरन हाथी ते गां ए सारे की हम. सार्णी एकदे विच सारे ही जानवर जड़े ने, जनने जन्तु दखाये हम, यह सारे शाका हरी हम. ते सार्णी दो दे सारे जानवर मासा हरी हम. ते प्यारे बच्चों, जो ऑप्शन दो है, उसारी समझ अनुसार बिल्कुल सही ऑप्शन है. So, this is the right option, option number 2. So, प्रशन सात है, चित्तर एक sodium bicarbonate नाल परेया एक गुवारा, एक बोतल दे मूँ नाल जुड़ेया हुया है, जो सिर्के नाल परेया हुया है. चित्तर दो, sodium bicarbonate दे सिर्के विच मिलान कारण गुवारा फुलदा है. गुवारे दे फुलदा की कारण है. गुवारे नाल परेया हुया है, जो सिर्का होना है, विणिगर, हो हिदा एक असिट्या। CH3 COOH, right? तहां हुंद्राइगी है कि जोदों sodium bicarbonate, acetic acid nal, vinegar दिना rejection करदा है, या reject करदा है, तहां केड़ी gas बन दी है, तहां carbon dioxide gas बन दी है, सो carbon dioxide gas बन दी है, जोदों उपर न उड़ दी है, तहां गुबारा फुलदा है, सो आओ देख दी हैं कि साथे कोल केड़ी option दिती होई है, जिसनों से टिक करना है, कि दिती कोई option साथे answer देनाल मैच कर दी है, सो option दिती होई है, कि उपरोक्त प्रजोग नहीं हो सकदा, रसाइनिक प्रतिक्रिया दे कारण carbon dioxide पैदा होन कारण, बोतल विचली हवा गुबारे विच पारंकारण, ते रसाइनिक प्रतिक्रिया दे कारण, पानी पैदा होन कारण, सो प्यारे बच्चियों, साड़ा उत्तर होईगा, रसाइनिक प्रतिक्रिया दे कारण, carbon dioxide पैदा होन कारण, गैस फोलदा है, गुबारा फोलदा है, सो इस प्रकार, option number two is the right option, प्रशन आठ है, एह graph की दखाऊंदा है, what does the graph show, ग्राफ नो त्या ना देखते हैं, जो खड़ में दा है, वो साण नो को लिया लूण, ग्राम से विच वखाया गया है, ते लेट में दा temperature, in degree Celsius साण नो दखाया गया है, सो सनु ग्राफ नो पढ़ दे ही, यह पता लगदा विया है कि, जिवें जिवें, dissolved salt बाद रहा है, उन जही temperature दी बाद रहा है, ठीक है, सो इस प्रकार, असी हुन जो option से थी है हन, उस नो वेख दे हैं, कि साड़े सोच नो की सूट करता है, जो उसी विचार्या है answer, उस साब नाल केड़ी option ठीक है, सो साड़े कोल option एक है कि, तापमान वदन नाल लूंड दे कुलंडी मातरा नो कोई फरक नहीं पैंदा, there is no change in the amount of dissolved salt with the temperature, जो second option है, उस है कि, तापमान वदन कारण पहला लूंड दे कुलंडी मातरा वाद दी है, अथे फिर काट दी है, एवी सही उत्तर नहीं है, तापमान वदन कारण वदन नाल लूंड दे कुलंडी मातरा वाद दी है, ए साड़ी समझ अनुसार सही option है, so option number three is the right option, प्रशन नौ है के हेटा दित्ते केडे चित्तर द्वारा पानी दे अनुनू, हाइड्रोजन परमानुआ जो के चित्ते गोले ना दरसाय गय है, आते अक्सीजन परमानू काले गोले दे संजोजन द्वारा दरसाय गया है, so in which of the boxes below the water molecules are shown by combining hydrogen atoms with white circles and oxygen atoms shown by black circles. So, प्यारे बच्चियों, असी दित्ते गई चित्तर नू त्यान नाल दे यह दे हाँ, ते सम्दस्या गया है के जो पानी दे अनू हाँ, नू है जो हाइड्रोजन परमानू चित्ते गोले नाल दखाय गये हाँ, जो यह सद्यकूल होणगे, जड़े हाइड्रोजन हाँ, यह चित्ते गोले नाल, हाइड्रोजन, ते जड़े काले है गया, इता सांधे हाँ, अक्सीजन नू, ते अनू पता है के जो हाइड्रोजन दा सुत्तर की होंदा है, सोरी, वाटर दा, वाटर दा फर्मूला होंदा है, ह2O, ठीके जी, दो प्रमानू हाइड्रोजन दे, ते एक प्रमानू ऑक्सीजन दा, तो इस प्रकार जो चित्तर नंबर दो है, एह सही उत्तर है, ते आओ हुन ऑप्शन्स वेटिक कर दने हैं, सो इस प्रकार ऑप्शन्स जो सी है, एह साठी साबनाल सही ऑप्शन है, प्रशन दस, हीठा एक सरकेट चित्तर देता है, जिस विच एक बलब आते एक बैटरी जोड़ी होई है, बिन्दू पी अते क्योग नू जोडन लई, वकवक समगरी दियां छड़ां दिवर्तो किती जांदी है, केडी छड जोडन नाल बलब नू रोशनी मिलेगी, So, the figure below is a circuit diagram with a bulb and a battery. Roads of different material are used to connect the points P and Q, which road would cause the bulb to light. तो प्यारे बच्चियों, जटर नू देख देही, असी जान जानने हैं के एहे खुला circuit है, एस विच बलब नहीं जाग रहे हा, ते बलब जगाण वास्ते साठे कुल कुछ options देती हैं हुई हैं, ते आओ उना options नू जान जानने हैं, साठे कुल first option देती हुई है, plastic, ते प्यारे बच्चियों सब्सक्राइब पता है कि plastic is a bad conductor of electricity, यह जो तक है, इसलिए जो test पेन हुँँदे हैं, या plastic हन्दा है, जो, ईह ओँ टूल्स ने जो, एक जो बजली mechanic है, बजली दे बरमत करन वास्ते बरता है, ताँ उना दे जीडियां मुठा हुंदीयां, और plastic दे बढ़ियां उन्दीयां, वो ऐसी तिर के प्लास्टिक दी बढ़िया हों दियान क्योंकि एह प्लास्टिक बिजली दा रोधक है तहां जो रहनों करांट ना लगे इसलिए एतांसर हो ही नहीं सकता सेकंड ओप्शन दे विच है शीशा थे प्यारे बिचों अब तोसी देख्या होना के कई इलेक्टिकल अप्लाइंसेज दे विच एक ब्रीक जी तार जो कि एक ग्लास ट्यूब देनाल कवर किती है वो ऐसा फ्यूज यूज किती है ठीक है इसलिए मतलब यह है कि कच दे कवरिंग क्यों देती गई है ताकि शॉट ना लगे करंट ना लगे इसलिए मतलब शीशे दा भी इस्तेमाल नहीं किता जा सक्दा सर्केट नूँ गजिवी जूदख है चौथी ओप्शन ग्याजन दिया तामबा तामबा सनु सारें पता है के थे यह सुन्दा लगे बिज्ली दियां ताराज अहां तामबेद्यां जा अलमीनियम दियां जा लॉए दियां बढ़ियां हैं सो ए सारे बिज्ली दे चालक हैं एसलिए प्रश्चन ग्यारा है, हेठा देतियां रसायनिक प्रक्रियामा विच्चों केडी प्रक्रिया द्वारा उर्जा सोखी जा रही है, द्यूरिग विच अफड़ केमिकल प्रोसेसेशं जाना, मुंबत्य जालना, पोध्याँ विच प्रकाष संसलेशन ते लोहे नूं जंग लगना, प्रिविच्चों अज तर्य जान दें हां की प्रकाष संसलेशन करिया की हंदी है, इस विच पहुंदियां द्वारा प्रकाश उर्जा सोखी जान्दी है ठीके इसलही साथा जो उत्तर हुएगा ओ हुएगा option number C, third option is the right option so question number 12 is given the two lists, list 1 and list 2 how have the above two lists been categorized so हेठा दो सूचियां, सूची एक का ते सूची दो देतीयां गई या हन उपरोक्त दो सूचियां नू किमी श्रिणी बद किता गया है so प्यारे बच्चियों, जो सूची वन है उस विच हवा ते समुंदरी पाणिन रख्या गया है सूची दो विच चीनी ते नमक पुजदा फॉर्मूला की होंदा है, C12, H22, O11 यह एक कंपाउंड है कंपाउंड की होंदा है, जो more than two substances और things देक कंबिनेशन देना बानदा है लेकिन इना दी एक set ratio होंदी है एक खास अनुपात होंदा है, ठीक है सो इसे दीके नमक, sodium ते chlorine द्वरा जिनों सी सदार नमक केने है सो एने सी एल जड़ा है, sodium chloride यह भी एक कंपाउंड है, जोगिक है जदकी हवा यह वकवक गैसा दा मिश्रन है गैसा दा मिश्रन है, तोडी कान है, पानी दे ड्रॉप सान परदूशन है, ठीक रादा, यह से दीके नमक, समुंदरी पानी ए वी एक मिश्रन है, तो आओ हुन अपनी समझ अनु सार असी options देख दे हैं, कि सानु की देता हुआ है तो आओप्शन हान, सूची एक विच मिश्रन हान, सूची दो विच जोगिक हान सूची एक विच अते सूची दो विच जोगिक हान, सूची एक विच जोगिक हान, आते सूची दो विच मिश्रन हान ते फोर्थ है, सूची एक विच अते सूची दो विच मिश्रन हान प्रशन देख देख दे हुए तो जो असी अपनी समझ लगाई सी प्रशन देश्रुवाद विच सूची एक विच मिश्रन है ते सूची दो विच जोगिक है प्रशन तेरा एक हलकी आग उपर एक पारी कंबल रखके इसनू बुजाया जा सकता है एक किवे हुंदा है A small fire can be put off by placing a heavy blanket over it How does this happen ते प्यारे बैच्चेओं एक हलकी आग है उस उपर जदो कंबल पारी कंबल जड़ा है राख देता जानता है उस आग नों बुजा आउड़ वास ते वो आग किवे हुज जानती है ते साठे कोल options हन तापमान कटाउना ऑक्सीजन नों आग तक पहुंचन तो रोकना जर्रशील प्यदार्थ नों सोखना ते लाट नों छोटा करन नाल पेरे बैच्चेओं सानु पता है कि जो लाट वास ते या आग वास ते जो सब तों first requirement साठी की है ओ है availability of oxygen क्योंकि oxygen gas जड़ी है और जलन क्रिया दे विच साहेता कारती है ताप विदाउट oxygen जलन क्रिया संभव नहीं है इसलिए ज़ों असी इस अगनू कंबलना टाख दने आ ताँ oxygen दी supply बंध हो जाती है सो इस प्रकार असी कह सकते हैं कि option number two is the right option so option two number three tick करांगे प्रशन चौधा त्वाड़ी दोस्त ने एक चटान ते चाड़ना है सुरक्यत चड़ाई करन लई उसनू रसी दी चोण करन विच त्वाड़ी मदद चाही दी है तो उसनू हेठा देती हैं रसीयां विच्चों केडी रसी चुणंदा सुजा देोगे your friend has to climb a rock she wants your help to select the rope for safe climbing which of the following ropes would you suggest सब्सक्राइब को options देती होई है ropes ले ता पहला आओ options जान जानने हैं लकर दी रेशम दी नायलोन दी ते cotton दी ते प्यारे बैच्चियों सब तो मजबूत रसी किस तो बढ़ी होईगी आपा पढ़े हैं ना कि जो पेराशूर्स हन या टेंट्स हन है ना इना विच कादे बढ़ी हों दे हन नायलोन दी यां क्योंकि नायलोन बहुत मजबूत होंदा है ते एक संसलिस्ट रेशा है ठीके जी एक पेट्रोर्यसाइट तो प्तियार किता जानदा है तो इसलेए ज स्रीस नो टेक करांगे प्रशन पंदरा हेठां दिते चित्तर नो वेखो बच्चाई कते बच्चा दो दा लिंक की होएगा observe the figure given below what will be the sex of child 1 and child 2 सो प्यारे वेच्चियों असी figure नो जो चित्तर नो ते आना देख देहां प्यारे वेच्चियों figure 1 दे विच मेल दे x chromosomes आते female दे x chromosomes the combination दिखाया गया है so एथे X ते X combination है figure 2 दे विच Y and X chromosome the combination दिखाया गया है मतलब है के male तो Y chromosome ते female तो X chromosome सानों सारे ने पता है कि male कोल X ते Y दोनों क्रोमोजोम सुन्दे हैं जदके female कोल X X क्रोमोजोम सी हुन्दे हैं so इस परकार जो दो Y X the combination दिखाया गया है ता असी options देख देख देह हैं कि समकीर देखाया है और चूँ केड़ा answer suitable है so option one देती होई है के बच्चा एक मादा होएगी है ते बच्चा दो नर होएगा यह बिलकुल सही option है बटा so इस परकार option number one is the right option ते प्यारे बिच्चियों इस प्रशंदे नाल ही सड़ा जो नैस समंदत जो 2017 देख साइन समंदत कोशन जायसन परदे विच उस सारे complete कर ले गए हैं ते प्यारे बिच्चियों तुसी आन वाली वीडियो भी इससे देखे ना देखनी हैं क्योंकि असी कोशिश करांगे कि हर दूसरे दिन तो हमनों एक sample test paper दे उपर वीडियो तियार करके पेची जावे ता जो सड़ा नैस समंदत जो टीचा है उसनों असी पा सकिये so नैस टीचे नुपान नै असी तुसी साथ साथ हैं right all the very best भी मिलंगे next video भीच thank you very much for viewing this video and please do share and subscribe thank you